दोस्तों कॉइन खजाना सीरीज़ में आज का ऐसा कॉइन है जिसको सुन के आपकी खोपड़ी घूम जाएगी। एक ऐसा कॉइन जिसकी इनफाइनाइट सप्लाई है, प्राइस गिरने पर आपको खुशी मिलती है और उसके बावजूद भी लोग अपना पैसा इसमें सात दिन में डबल कर रहे हैं। तो इस कॉइन के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो ज़रूर एंड तक देखिए। तो अगर आप लोग मुझे Twitter पे फॉलो करते हैं तो तीन दिन से मैं इस कॉइन के बारे में ट्वीट कर रहा हूँ और सारी ऐसी बातें हैं इस कॉइन के बारे में जिनको आप बिल्कुल काउंटर intuitive समझेंगे, यानी कि ऐसी चीज़ें जो बिल्कुल ऑपोजिट वे में काम करेंगी, आपकी सोच के बिल्कुल ऑपोजिट वे में काम करेंगी, बट फिर भी आपको ये कॉइन प्रॉफिट दे सकता है और कोई मामूली सा प्रॉफिट नहीं, एक ज़बरदस्त प्रॉफिट। तो आज तक एक्सपीरियंस ने हमें ये बताया है कि जिस कॉइन की सप्लाई कम होगी उसकी उतनी ही ज़्यादा डिमांड होगी, क्योंकि यहाँ पे डिमांड एंड सप्लाई का रेशो चलता है। साथ ही साथ अगर कॉइन का प्राइस ऊपर जा रहा है तो हम खुश होते हैं, बट ampleforth जिस कॉइन के बारे में हम बात करेंगे वो एक ऐसा कॉइन है जिसमें अनलिमिटेड सप्लाई है। अगर आप मेरी ट्वीट देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है strange but true, Ample can make you fall in love with inflation. तो कॉइन की सप्लाई इन्फ्लेट हो रही है, बढ़ती जा रही है, बट फिर भी आपको वो पसंद है। दूसरी चीज़, अगर कॉइन का प्राइस गिर रहा है उसके बावजूद भी आप इस कॉइन को पसंद करेंगे। तो ampleforth ने ऐसा क्या कर दिया जो आज तक कोई भी कॉइन नहीं कर पाया, और क्या ऐसी चीज़ है जिसके कारण ये मैसिवली शूट कर गया मार्केट कैप में। हालांकि अगर हम इनका वाइट पेपर देखें और कॉइन मार्केट कैप पे अगर डेटा देखें तो ये मई ट्वेंटी ट्वेंटी नाइनटीन का कॉइन है, यानी कि एक साल से भी ज़्यादा हो चुका है इस कॉइन को। पर रिसेंटली कुछ दिनों में ampleforth ने बिल्कुल तबाही मचा दी है और हर ग्रुप पे, चाहे टेलीग्राम हो चाहे Twitter हो, आपको हर जगह ampleforth के बारे में ही बात होती हुई दिखेगी। तो ampleforth की हिस्ट्री में अगर मैं पिछले महीने की बात करूं तो जिन लोगों ने इसमें इन्वेस्ट किया था उस टाइम से आज तक आपको मैसिव रिटर्न्स मिल चुके हैं। यानी कि कुछ महीने पहले इस कॉइन की सिर्फ मार्केट कैप 10 मिलियन थी, बट आज अगर आप मार्केट कैप देखेंगे तो इसकी 481 मिलियन डॉलर्स हो चुकी है, यानी कि 40-50 गुना ऑलरेडी अर्न कर चुके हैं लोग पिछले महीने की इन्वेस्टमेंट से अभी तक। जो कॉइन पिछले महीने तक टॉप 100 में नहीं था, टॉप 200 में भी नहीं था, वो कॉइन अब रैंक 29 पे पहुंच चुका है और तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। अब जितना ये कॉइन इनोवेटिव है उतनी ही इनोवेटिव एक्सचेंज पे भी ये लिस्टेड है। आप इस कॉइन को FTX से ले सकते हैं और इसके अलावा आपको ये बिटफिनेक्स, क्यू कॉइन और यूनिस्वाप पे भी मिलेगा। बट स्पेसिफिकली अगर FTX की बात करें तो FTX पे आपको एम्पल के trading पेयर्स मिल जाएंगे, USD और USDT, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको फ्यूचर्स trading का भी मौका मिल जाएगा एम्पल के अंदर, जो और किसी एक्सचेंज में अवेलेबल नहीं है। अब FTX exchange के बारे में काफ़ी लोग पूछते हैं कि जेन्युइन है कि नहीं, तो ये एक्सचेंज बिल्कुल जेन्युइन है और इसके ऊपर मैं ऑलरेडी यहाँ पे दो वीडियोस बना चुका हूँ। FTX जैसी इनोवेटिव एक्सचेंज आपको और अभी फ़िलहाल दुनिया में नहीं मिलेगी। जितनी ऑप्शंस FTX पे अवेलेबल हैं उतनी और अभी तक किसी भी और एक्सचेंज में अवेलेबल नहीं है। तो FTX को मैंने अपने पिछले वीडियो में बोला था एक ट्रेडर्स पैराडाइज, और साथ ही साथ एक दूसरे वीडियो में मैंने आपको बताया था कि FTX के ऊपर आप अपने खुद के बॉट्स कैसे रन कर सकते हैं trading के। तो ये दोनों वीडियोज़ आप FTX के ऊपर देख सकते हैं। और FTX अब एक और प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहा है, वो है प्रोजेक्ट सीरम, और ये है बहुत इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट, दुनिया की पहली कम्प्लीटली डिसेंट्रलाइज्ड डेरिवेटिव्स एक्सचेंज होगी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ट्रस्टलेस क्रॉस चेन trading, यानी कि आप क्रॉस चेन ट्रेड कर सकते हैं, चाहे नियो की चेन हो, चाहे ईओएस की हो, चाहे इथेरियम की हो, चाहे बिटकॉइन की ब्लॉकचेन हो, आप क्रॉस ट्रेड्स कर सकते हैं यहाँ पे, वो भी बिल्कुल ट्रस्टलेस वे में। तो कम्प्लीटली डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है, अभी तक ये लॉन्च नहीं हुई है, बहुत जल्द ये लॉन्च हो जाएगी। क्रॉस चेन सपोर्ट है, ऑन चेन स्टेबल कॉइन है, ऑर्डर बुक्स जो हैं वो बिल्कुल वैसे ही वे में काम करेगी जैसे फिलहाल सेंट्रलाइज्ड वे में काम करती हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज जो फेस करती है वो है स्पीड, बट इस एक्सचेंज में स्पीड की भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ S R M token. S R M token इस एक्सचेंज का नेटिव टोकन होगा और अगर आप ये टोकन यूज़ करते हैं तो 60% आपको फ़ी में ऑफ मिलेगा। बट FTX ने रिसेंटली अनाउंसमेंट करी है कि अगर आप FTX का FTT token जो है वो होल्ड करते हैं तो 5% SRM token की एयर ड्रॉप FTT holders को मिलेगी। तो FTX के इस इकोसिस्टम में बहुत अच्छा मौका है पार्ट लेने का। FTT अगर टोकन अगर आप होल्ड करते हैं तो उसमें आपको SRM tokens की भी एयर ड्रॉप मिलेगी। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग एक्सचेंज है, क्रॉस चेन स्वैप्स हैं यहाँ पे, पहली दुनिया की decentralised, fully decentralised derivatives exchange है, खुद का स्टेबल कॉइन है, टोकन है और साथ ही साथ ये बनी हुई है सोलाना पे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट, जरूर देखिए। प्रोजेक्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं ampleforth की। ampleforth कैसे चलता है, कैसे आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्यों इसमें लोग इतनी ज़बरदस्त अर्निंग कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात कि इसमें रिस्क क्या है। तो अगर आप ये टोकन खरीद चुके हैं या फिर ख़रीदने का प्लान कर रहे हैं तो इन सब चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस टोकन के बारे में काफ़ी सारी मिसकंसेप्शंस हैं। फोमो में आके काफ़ी लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, लोग इसमें ऑल इन जा रहे हैं, अपने ऑल्ट कॉइन्स बेच के इसमें कॉइन में इन्वेस्ट कर रहे हैं सिर्फ इसी प्रॉमिस से कि पैसा उनका double हो जाएगा 3 दिन में, 5 दिन में। बट ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। आपको इस कॉइन में अगर इन्वेस्ट करना है तो आपको स्टैगर्ड वे में इन्वेस्ट करना होगा, यानी कि हमेशा की तरह जैसे बाकी इन्वेस्टमेंट्स आप करते हैं अपने पूरे कैपिटल के साथ इसमें मत इन्वेस्ट करिए। कुछ परसेंटेज से इनिशियल बाय करिए, उसके बाद जैसे जैसे प्राइस नीचे जाए, अगर डिप में जाए तो वहाँ पे लेवल्स पे अपने जो है बाय ऑर्डर्स लगा के रखिए और उसको एवरेज करते रहिए। अब ये टोकन काफ़ी ज़्यादा इनोवेटिव है, काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, बाकी किसी भी टोकन से बिल्कुल हटके है और इसीलिए इसका जो वाइट पेपर है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड भी है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर वाइट पेपर के थ्रू गो थ्रू कर लीजिए। हालांकि वाइट पेपर सिर्फ 17 पेज का है, बट इससे आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा कि ये टोकन क्या कर रहा है। इसके अलावा ampleforth वेबसाइट पे और भी ज़्यादा डिटेल में मटेरियल अवेलेबल है और अगर आपको ये सब चीज़ें नहीं समझ में आती तो इनकी एक बिगनर्स गाइड भी है, जिसको तो मैं रिकमेंड करूँगा कि ज़रूर एक बार ज़रूर देख लीजिए। हमेशा की तरह ये कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, आपको बिना अपनी रिसर्च किए इन्वेस्ट नहीं करना। तो अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो ये 100% आपकी यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं आपको यहाँ पे सिर्फ गाइड कर रहा हूँ और एक सिंपल वे में समझा रहा हूँ कि ampleforth कैसे काम करता है और आप इससे कैसे मैक्सिमाइज़ कर सकते हैं अपना प्रॉफिट।
Ampleforth में इन्वेस्ट करते टाइम आपको तीन चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी है। सबसे पहले तो ampleforth की सप्लाई जो है वो अनलिमिटेड है और डेली बेसिस पे depending on the demand, depending on the price की क्या चल रहा है, वो एक बार दिन में एडजस्ट होती है। दूसरी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट कि ampleforth एक एसेंशियली एक स्टेबल कॉइन है, यानी कि लॉन्ग रन में ampleforth की वैल्यू वन डॉलर पे स्टेबलाइज हो जानी चाहिए। और तीसरी चीज़, अगर एक सर्टेन प्राइस रेंज के ऊपर रहेगा प्राइस तो आपको एक्स्ट्रा कॉइन्स मिलेंगे हर रोज़। अगर उस प्राइस रेंज से नीचे चला गया मार्केट प्राइस तो आपके जो कॉइन्स हैं वहाँ से डिडक्ट होते रहेंगे। तो ये तीन चीज़ें आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए कि अगर आप इस कॉइन में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस कॉइन के साथ। अब कॉइन अगर आप किसी भी एक्सचेंज पे ख़रीदते हैं जो यहाँ पे रिकमेंडेड एक्सचेंजेस हैं, प्लस अगर आप यूनिस्वॉप पे ख़रीदते हैं, अपने माई ईथर वॉलेट में इस कॉइन को रखते हैं, हर जगह चाहे वो एक्सचेंज पे हो चाहे आपके खुद के वॉलेट में हो, हर जगह आपके जो कॉइन है वो हर 24 घंटे में चेंज होंगे, या तो कम होंगे या ज़्यादा होंगे। अब वो कम ज़्यादा कैसे होंगे? जो करंट मार्केट प्राइस है, मान लीजिए अभी जो प्राइस चल रहा है वो चल रहा है 1.54 डॉलर्स, तो 1.54 डॉलर जो है वो 1.061 डॉलर से ज़्यादा है तो आपको एक्स्ट्रा कॉइन्स मिलेंगे। अगर 1.061 से लेकर 0.961 के बीच में प्राइस रहता है मार्केट प्राइस, तो कोई भी चेंज नहीं होगी सप्लाई, यानी कि आपके जो कॉइन्स हैं उतने ही उतने रहेंगे। अगर ये प्राइस 0.96 डॉलर से नीचे चला जाता है तो आपके जो कॉइन्स हैं वो कम हो जाएंगे। तो जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है, अगर एक सेंट भी इससे ज़्यादा रहता है मार्केट प्राइस तो आपको उस दिन जो है एक्स्ट्रा कॉइन्स मिलेंगे। अगर इस प्राइस से एक सेंट भी कॉइन नीचे चला जाता है प्राइस में तो आपके जो कॉइन्स हैं वो डिडक्ट होने लग जाएंगे। अब समझने के लिए कि कितना परसेंट डिडक्शन होगा, कितना परसेंट एडिशन होगा, उसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है जो ये लोग यूज़ करते हैं। उसको समझने के लिए लेके चलता हूँ मैं आपको यहाँ पे डैशबोर्ड पे। तो ये ampleforth का डैशबोर्ड है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नेक्स्ट रीबेस का टाइम, यानी कि ये दिखा रहा है कि कितने टाइम के बाद जो है वो कॉइन सप्लाई एडजस्ट होने वाली है। उसके बाद आता है ऑरेकल रेट, ये चलता है पिछले 24 आवर्स के बेसिस पे। तो पिछले 24 आवर्स में क्या इस कॉइन का प्राइस था वो यहाँ पे इन्होंने सेट किया हुआ है। प्राइस टारगेट क्या है 1.009 डॉलर, जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक स्टेबल कॉइन है तो हमेशा वन डॉलर पे ही आने की कोशिश करेगा। यहाँ पे है करंट सर्कुलेटिंग सप्लाई और टोटल सप्लाई। अब कितना परसेंटेज कॉइन का जो सप्लाई है आपके वॉलेट में इंक्रीज होगी डिक्रीज होगी वो डिपेंड करेगा कि ये जो ऑरेकल रेट है जैसे 2.187 है प्लस जो आज का करंट प्राइस चल रहा है, जैसे अभी चल रहा है 1.54। अब क्योंकि ये जो प्राइस है 1.06 डॉलर से ऊपर है तो ये क्या करेगा कि इस प्राइस में से उस करंट मार्केट प्राइस को डिडक्ट करेगा यानी कि माइनस करेगा और उसको जो भी डिफरेंस आएगा उसको टेन से डिवाइड कर देगा। तो उसके बाद जो परसेंटेज निकल के आएगी वो परसेंटेज होगी जिससे आपकी सर्कुलेटिंग सप्लाई कॉइन की बढ़ेगी या घटेगी, और वही सर्कुलेटिंग सप्लाई जो बढ़ेगी घटेगी उतना ही इफेक्ट आपके वॉलेट पे भी आएगा। अगर मान लीजिए दस परसेंट सप्लाई बढ़ती है तो दस परसेंट आपके कॉइन्स बढ़ जाएंगे, अगर दस परसेंट सप्लाई घटती है तो आपके कॉइन्स भी दस परसेंट घट जाएंगे, चाहे वो एक्सचेंज पे पड़े हों चाहे आपके वॉलेट में पड़े हों। तो सिंपल वे में यही कंसेप्ट है सप्लाई इंक्रीज़ होने का, आपके कॉइन्स वॉलेट में बढ़ने का या फिर घटने का। अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गई तो जो नेक्स्ट चीज़ समझने वाली है वो ये है कि आपको बस सिर्फ कॉइन्स खरीदने हैं और उस पर कोई भी एक्शन नहीं लेना है, वो अपने आप आपके वॉलेट में बढ़ते घटते रहेंगे। बड़ा आप पूछेंगे कि इससे आपको फ़ायदा कैसे हो सकता है और कैसे लोग अपनी जो वैल्यू है वो double कर रहे हैं, तो उसके लिए है आ जाता है यहाँ पे कंपाउंड कैलकुलेटर। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि आपने हज़ार डॉलर इन्वेस्ट किए हैं और हर रोज़ अगर दस परसेंट कॉइन की सप्लाई बढ़ जाती है और प्राइस अगर उसी प्राइस पे रहता है जिस प्राइस पे आपने कॉइन्स लिए हैं, तो सात दिन के अंदर आपका जो हज़ार डॉलर है वो बन जाएगा दो हज़ार डॉलर, यानी कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो double हो गई। अब पिछले महीने से क्यों लोगों को इतना प्रॉफिट हुआ है, उसका सिंपल सा रीज़न है कि पिछले महीने का जब आप प्राइस चार्ट देखेंगे तो पिछले तीन या चार हफ्ते से एक डॉलर से नीचे प्राइस गया ही नहीं है, तो नेगेटिव रीबेस नहीं हुआ है, यानी कि लोगों के वॉलेट में से कॉइन्स कम नहीं हुए हैं, सिर्फ बढ़ते ही गए हैं और वो कंपाउंडिंग इफेक्ट से बढ़ रहे हैं। यानी कि अगर आज दस परसेंट कॉइन बढ़ते हैं तो जो आज आपका वॉलेट का बैलेंस हो गया, अगर कल भी दस परसेंट बढ़ जाता है तो उसी वॉलेट बैलेंस के ऊपर दस परसेंट और ऐड हो जाएगा। तो इसी चक्कर में जो कॉइन का जो बैलेंस है लोगों के वॉलेट्स में वो बढ़ता चला गया, क्योंकि एक डॉलर से प्राइस अभी तक ऊपर चल रहा है पिछले तीन हफ्ते से, और साथ ही साथ क्योंकि प्राइस भी अप्रिशिएट कर रहा है तो जितने भी आपको एक्स्ट्रा कॉइन्स मिल रहे हैं वो करंट मार्केट प्राइस पे आप सेल कर सकते हैं। तो इसी को चलते लोगों के जो वॉलेट बैलेंसेज हैं और जो प्रॉफिट मार्जिन हो रहा है वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से गेन कर रहा है। तो आप इमेजिन करिए कि अगर आपके पास हज़ार कॉइन्स पड़े हैं, अगर आपको दस परसेंट हर रोज़ मिल रहा है, सौ कॉइन्स आपको एक्स्ट्रा मिल गए एक दिन में, और प्राइस अगर चला गया चार डॉलर, तो चार इंटू सौ आपके बन जाते हैं चार सौ डॉलर। तो आप एक ही झटके में अपना प्रिंसिपल तो निकाल ही लेंगे, प्रिंसिपल के साथ आपका प्रॉफिट भी हो जाएगा। अब यहीं पे बात कर लेते हैं कि इसमें रिस्क क्या है। तो रिस्क भी जितना बड़ा यहाँ पे रिवॉर्ड है उतना ही बड़ा यहाँ पे रिस्क भी है। अगर आप इस कॉइन की हिस्ट्री देखेंगे तो काफ़ी टाइम पीरियड तक इस कॉइन का प्राइस एक डॉलर से भी नीचे चला है, यानी कि उस टाइम पे जितना ये एक डॉलर से नीचे प्राइस रहता है उस टाइम पे आपका जो वॉलेट बैलेंस है वो उतने ही परसेंटेज से घटता भी रहता है। तो अगर आगे आने वाले टाइम में कॉइन का प्राइस एक डॉलर से नीचे चला गया और काफ़ी टाइम तक एक डॉलर से नीचे ही रहा, तो आपका जो वॉलेट बैलेंस है, जितने भी आपने कॉइन्स लिए होंगे उतने ही परसेंटेज से, जितनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं उतनी परसेंटेज से कम भी होने शुरू हो सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। तभी मैंने कहा है कि इस कॉइन में आपको एक झटके में इन्वेस्ट नहीं करना है।
जितना ज़्यादा प्राइस लो जाए आपको स्टैगर्ड वे में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी है। जितना ज़्यादा ग्रीडी आप होएंगे उतनी ही जल्दी आप यहाँ पे लूज़ आउट भी कर सकते हैं। वहीं अगर आपने कुछ भी यहाँ पे इन्वेस्ट किया हुआ है और अगले दो तीन चार हफ्ते तक अगर प्राइस एक डॉलर से ऊपर रहता है तो हर रोज़ आपको जो कॉइन्स एक्स्ट्रा मिलते रहेंगे उससे आपकी एवरेज जो है वो कम होती रहेगी और आप उतने ही ज़्यादा प्रॉफिट में होंगे अगर कॉइन का प्राइस अप्रिशिएट करता है तो। अब लॉन्ग रन में आपको उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा जितना ज़्यादा आप इस कॉइन को एक डॉलर के आसपास के प्राइस पे ख़रीद पाएंगे, क्योंकि उस टाइम पे जो आपका मार्जिन है वो कम होगा। और अगर कॉइन वहाँ से बढ़ना शुरू हो गया तो आपका एक तो डॉलर टर्म्स में बढ़ता रहेगा कॉइन, ऊपर से आपको जो रीबेस है यानी कि हर ट्वेंटी फोर आवर्स में जो एडजस्टमेंट होती है वो भी उतनी ही ज़्यादा वहाँ पे मिलती रहेगी। तो इस कॉइन में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो सबसे पहला जो आपका टारगेट होना चाहिए वो ये है कि अगर आपका प्राइस अप्रिशिएट हो रहा है, अगर आप प्रॉफिट में आ रहे हैं तीन चार पाँच दिन में या सात दिन में अगर आप प्रॉफिट में आ जाते हैं तो सबसे पहले वहाँ से अपना प्रिंसिपल निकाल लीजिए, क्योंकि उसके बाद जो कुछ भी होगा वो आपका प्रॉफिट ही होगा। और वो अगर गेन करता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नुकसान भी हो जाता है तब भी आपको दुख नहीं होगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि इस कॉइन में इन्वेस्ट करते टाइम आपको बस ये ध्यान में रखना है कि जैसे ही आपका प्रिंसिपल निकले उस टाइम पे आप अपना प्रिंसिपल अमाउंट निकाल लीजिए और प्रॉफिट यहाँ पे रखिए, क्योंकि अगर आपके यहाँ पे किस्मत चमक गई तो आपको बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट हो सकता है। अब इसीलिए मैंने बोला कि प्राइस जो कम अगर जाता है तब भी आपको यहाँ पे खुश होना चाहिए। अगर आप इस कॉइन को समझते हैं तो आप ये भी समझ जाएंगे कि जितना ज़्यादा कम प्राइस होगा उतनी ज़्यादा यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। जो इस चीज़ को समझ जाएगा उसको उतना ही ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट होगा। तो प्राइस अगर नीचे जाता है और ये नीचे जाएगा भी, क्योंकि जितने लोगों को यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है तो ऑब्वियसली वो अपना प्रॉफिट निकालेंगे। तभी आप देखेंगे कि यहाँ पे डेली प्राइस में बहुत ज़बरदस्त स्विंग्स होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार डॉलर से सीधा यहाँ पे प्राइस दो डॉलर पे गिरा। तो डेली जब भी कॉइन्स एडजस्ट होते हैं, जब भी लोगों को एक्स्ट्रा कॉइन्स मिलते हैं तो प्राइस डाउन जाता है, उसके बाद धीरे धीरे दिन में बढ़ना शुरू होता है, बट लोग यहाँ से प्रॉफिट निकालते हैं और जितना ज़्यादा यहाँ पे लोगों को प्रॉफिट होता रहेगा उतना ही ज़्यादा यहाँ पे वाइल्ड स्विंग्स भी आपको देखने को मिलेंगे। और यहीं पे अपॉर्चुनिटी आ जाती है, जो नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं उनको कम प्राइसेस पे यहाँ पे कॉइन मिल सकता है और अगर आप फिर से बढ़ता है तो वही इन्वेस्टर जिन्होंने आज इन्वेस्ट किया है उनको भी प्रॉफिट हो सकता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये कॉइन बहुत ज़्यादा इनोवेटिव है। यहाँ पे पूरी एक साइकिल बनी हुई है जहाँ पे वेल्स हैं, अगर वो कॉइन डंप करती हैं तो नए इन्वेस्टर्स उसको पिकअप कर लेते हैं और नए इन्वेस्टर्स भी धीरे धीरे करके यहाँ पे वेल्स बन सकते हैं। तो स्ट्रैटेजी आपकी ये होनी चाहिए कि जब आप इसमें इन्वेस्ट करें तो सबसे पहले टारगेट रखिए, अपना प्रिंसिपल यहाँ से निकालिए, उसके बाद जो आपका प्रॉफिट हुआ है उसको वहाँ पे पड़े रहने दीजिए और उसको कंपाउंड होते रहने दीजिए।
कंपाउंड होता रहेगा और प्रॉफिट है आपका, तो लॉन्ग रन में आपको बहुत ज़्यादा सब्सटैंशियल रिटर्न्स दे सकता है। अब फाइनली मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि आप अपने गेन्स को और भी ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीमेंट कर सकते हैं और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, और वो है यहाँ पे आप स्टेक करके। अब ये सिर्फ एडवांस्ड यूज़र्स के लिए है, मैं नॉर्मल आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि अगर आप बिल्कुल कैजुअल यूज़र हैं तो इससे दूर रहिए, क्योंकि इसमें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशंस हैं और उतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है। और सबसे बड़ी बात, अगर आपने हज़ार दो हज़ार डॉलर से कम इन्वेस्ट किया हुआ है तब तो यहाँ पे ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। तो अगर आपकी इन्वेस्टमेंट इसमें सब्सटैंशियल है तभी आप ये चीज़ यूज़ करिए। तो यहाँ पे इन्होंने बेसिकली इंसेंटिव दिया है लोगों को कि अगर आप यूनिस्वैप जैसी एक्सचेंज में लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं तो आपके जो रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं आपको वो तीन गुना तक हो सकते हैं। उसके लिए इन्होंने यहाँ पे लॉन्च कर दिया है गाइजर, और ये कैसे करना है वो मैं आपको क्विकली समझा देता हूँ। इसके ट्यूटोरियल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे वेबसाइट पे, स्टेप बाय स्टेप इन्होंने दिया हुआ है कि कैसे इसको कर सकते हैं। बट मैं इस वीडियो में ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा क्योंकि ये थोड़ा सा एडवांस टॉपिक है और काफ़ी लोगों को ये समझ नहीं आएगा और इनफैक्ट फ़ायदा भी नहीं होगा। बट अगर आपकी सब्सटैंशियल इन्वेस्टमेंट है और अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो सबसे सिंपल तरीका है, आपको जाना है यहाँ पे ज़ैपर डॉट एफ आई पे। ज़ैपर डॉट एफ आई बहुत सिंपल तरीका है यूनिस्वैप के पूल्स में इन्वेस्ट करने का। आपको बस यहाँ पे अपने मेटामास्क वॉलेट से लॉगिन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आप जाएंगे डैशबोर्ड में तो आपको नीचे दिखा देगा कि क्या आपकी इन्वेस्टमेंट्स वगैरह हैं, लिक्विडिटी पूल्स क्या हैं। बट आपको यूनिस्वैप के पूल्स में डालने के लिए जाना पड़ेगा यहाँ पे इन्वेस्ट में। इन्वेस्ट में क्लिक करते ही यहाँ पे आपको पूल दिखेगा इथेरियम और एम्पल का पूल, जिसका भी आप आर ओ आई देखेंगे तो two seventy three point six two percent चल रहा है। इसमें इन्वेस्ट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है ऐड लिक्विडिटी पे। कितना आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। उसके बाद पूल सेलेक्ट आपका ऑलरेडी यहाँ पे होगा, आपको बस यहाँ पे कंफर्म करना है तो आपका ऑटोमेटिकली यूनिस्वैप के पूल में लिक्विडिटी ऐड हो जाएगी और वहाँ पे आप अर्निंग स्टार्ट कर देंगे यूनिस्वैप पूल की, जो आपको इथेरियम ट्रांजैक्शन फ़ी में और एम्पल के टोकन्स में मिल सकती है। बट ये स्टेप करने के बाद अगर आपको थ्री एक्स अपने रिवॉर्ड्स करने हैं तो आपको जाना पड़ेगा ampleforth वेबसाइट पे। उसके बाद आप जाएंगे यहाँ पे स्टेकिंग पे। स्टेक के बाद आप यहाँ पे करेंगे लॉन्च गाइजर पे क्लिक और आपने जो कुछ भी लिक्विडिटी ऐड करी है यूनिस्वैप में वो यहाँ पे आके आपको स्टेक करनी पड़ेगी। यहाँ पे भी वैसे स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टेप है। लोड होने के बाद आप रहेंगे यहाँ पे डिपॉजिट के स्टेप पर और उसके बाद आप यहाँ पे मैक्सिमम सेलेक्ट कर सकते हैं, जो आपका यूनिस्वैप में अमाउंट होगा मैक्सिमम अपने आप खुद यहाँ पे सेलेक्ट कर लेगा और आप उसको यहाँ पे डिपॉजिट कर दीजिए। तो मैंने ट्रायल के लिए यहाँ पे बहुत कम अमाउंट इन्वेस्ट किया हुआ है, तो आप देख सकते हैं मेरा सिर्फ reward eight AMPL per month ही यहाँ पे दिखा रहा है। इसलिए मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि अगर आपके पास सब्सटैंशियल अमाउंट है, दो तीन हज़ार डॉलर से ज़्यादा आपने इन्वेस्टमेंट करी हुई है, तब आप आके ये स्टेप कर सकते हैं ताकि आपके जो रिवॉर्ड्स हैं वो ज़्यादा हों। तो दोस्तों मैंने पूरी कोशिश करी है आपको ये बिल्कुल ही खोपड़ी घुमाने वाला कॉइन समझाने के लिए। इसमें सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप किसी कॉइन में हेट करेंगे और वही यहाँ पे आपको फ़ायदा दे रही हैं। अगर आपको कुछ भी अभी तक समझ में नहीं आया है तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो अपने उसी अमाउंट से इन्वेस्ट करिए जो आप अफोर्ड कर सकते हैं लूज़ करने का।
थोड़ा सा अमाउंट यहाँ पे डाल दीजिए और उसको सिर्फ और सिर्फ होल्ड करिए और कुछ भी मत सोचिए। तीस दिन, दो महीने, तीन महीने, चार महीने तक उसको सिर्फ होल्ड करके ही रखिए। बहुत सारे लोग आपको बहुत कुछ सजेस्ट करेंगे कि आप ऐसे कर लीजिए, यहाँ कर लीजिए, रिवॉर्ड double हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा, एक्सचेंज फ़ी, ट्रांजैक्शन फ़ी सब कुछ मिलती रहेगी। बट अगर आप सिंपली सिर्फ इसको होल्ड करें तब भी आपको ये मैसिव गेन्स दे सकता है। बट अपना सारा कैपिटल एक साथ मत इन्वेस्ट करिए और उसको धीरे धीरे करके इस कॉइन में डालिए और जितना ज़्यादा आप एक डॉलर के पास इस कॉइन को खरीद सकते हैं उतना ही ज़्यादा आपको यहाँ पे प्रॉफिट ये कॉइन दे सकता है लॉन्ग टर्म में। अल्टीमेटली अगर कॉइन का प्राइस एक डॉलर से ज़्यादा रहा तो आपको इन एनी केस आपके एडिशनल कॉइन्स यहाँ पे मिलते रहेंगे और जिस भी प्राइस पे आपने कॉइन लिया होगा धीरे धीरे क्योंकि आपको एक्स्ट्रा कॉइन्स मिल रहे हैं तो आपकी एवरेज ऑटोमेटिकली कम ही होती रहेगी। तो इस कॉइन के साथ आपको पेशेंट रहना है क्योंकि कॉइन के प्राइस में बहुत भारी स्विंग्स आपको देखने के लिए मिलेंगे और एक ही दिन में ये चार से एक डॉलर तक आराम से गिर सकता है। तो अगर आप उस टाइम पे घबरा के अपने कॉइन्स बेच सकते हैं या आप उस मेंटालिटी से यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं कि आपको इमीडिएटली प्रॉफिट चाहिए तो इस कॉइन में मत इन्वेस्ट करिए। अगर दिन के आप ये डेली स्विंग्स झेल सकते हैं और आंख बंद करके इसको एक महीना दो महीने तक होल्ड कर सकते हैं तो ही सिर्फ इस कॉइन में इन्वेस्ट करिए। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अब इसके अलावा आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो टेलीग्राम ग्रुप पे आप आ सकते हैं, वहाँ पे पूछ सकते हैं, कमेंट्स में लिख सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको इस कॉइन के बारे में समझाने की। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।